बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Please like and subscribe my channel. Novel है Rag e Jaan hai Tu, राइटर हैं Salma Qayyum, episode 8। तुम कब मेरी होगी, आखिर कहाँ चली गई हो? आनिया वासिफ नशे से धुत सोफे पर गिरा पड़ा था। ज़ुबान पर बार बार उसका नाम था। आनिया लौट कर तुम्हें मेरे पास आना है, चाहे जो हो जाए। ड्रिंक की बोतल लबों पर लगाता वासिफ के सामने आनिया का अक्स लहराया। आप आज काम पर नहीं जा रहे? अर्तज़ा को घर में देखकर मुसर्रत ने हैरत से पूछा। वो वो मैं दरअसल कुछ वक्त का ऑफ लिया है, अर्तज़ा नज़रें मिलाए बिना बोला। अच्छा, आनिया का कुछ पता चला? मुसर्रत संजीदगी से मनान पर कंफर्टर डालती इसके पास आई। नहीं, अर्तज़ा कनपट्टी दबाते बोला। मुसर्रत से सच छुपाते हुए इसे बुरा लग रहा था। अच्छा, काश जल्द आनिया मिल जाए, मुसर्रत ने अफसोस से सर को खम दिया। हाँ काश, अर्तज़ा ने सर्द आब भरी। तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? ज़रार रूम में आया तो आनिया हड़बड़ा कर उठी। वो, वो, वो मेरे दांत में बहुत दर्द हो रहा है। आनिया ने यकदम दाएं गाल पर हाथ रख दिया। ज़रार परेशान सा इसके पास झुका। तुमने पहले क्यों नहीं बताया? चलो डॉक्टर के पास चलते हैं। ज़रार ने इसका हाथ थाम लिया। ऐसे कैसे? वो सो सो जाओगी, आराम आ जाएगा। दरवाजे के पास पहुंचते ही आनिया ने बौखला कर कहा, कोई बहाना नहीं चलेगा। ज़रार ने साफ इनकार किया। नहीं नहीं, अब बिल्कुल ठीक है। आनिया इसे हाथ छुड़वाती झट से बोली, कहीं वो इसे ज़बरदस्ती ले ही न जाए। अभी तो दाएं गाल पर दर्द था और अब बाएं पर। ज़रार ने तशवीश ज़दा लहजे में पूछा। आनिया ने फ़ौरन हाथ दाएं गाल पर रखा। यही दर्द था, बस अब ख़त्म हो गया है। आनिया इसे यकीन दिलाने लगी। चलो गुड, तुम तैयार हो जाओ, मैं वेट कर रहा हूँ। इसके गाल को होले से छूता वो बाहर निकल गया। आनिया इसे कोसती तैयार होने चली गई। ब्लू कलर का ड्रेस पहने आनिया बालों को कैचर में कैद करने लगी। डोर खोलता ज़रार इसके करीब आ खड़ा हुआ। बालों को खुला रखो, अच्छे लगेंगे। ज़रार पुरशोक निगाहों से देखता आनिया की धड़कनों को तेज़ कर गया। आनिया साकत सी खड़ी रही। ज़रार ने ही कैचर इसके बालों से आज़ाद किया। आनिया खामोशी से नज़रें झुकाती दुपट्टा कंधे पर फैला चुकी। सादगी में भी तुम्हारा कोई जवाब नहीं। इस पर नज़रें जमाए वो तारीफ़ी अंदाज में बोला। आनिया की आंखें ज़ब्त की शिद्दत से सुर्ख होने लगी। ज़रार के हमरा वो रवाना हो चुकी थी। ज़रार इसे लिए साहिल समुंदर के पास बने कैफ़े में आया। आनिया पुरसकून होकर इसके साथ चल रही थी। वैसे मौसम काफ़ी प्यारा है। ज़रार मुसलसल इसकी चुप पर बोला। हम, आनिया धीरे से जवाब देती नजरें इसके चेहरे से हटा चुकी। और तुम भी। ज़रार की बात पर आनिया ने किसी किस्म का रद्द अमल ज़ाहिर नहीं किया। तुम खाना अपनी पसंद से ऑर्डर करो। ज़रार मुस्कुराहट इसकी तरफ उछालता कहने लगा। मेरी नापसंद नापसंद से क्या फ़र्क पड़ता है? आनिया बेदिली से कहती सर को मज़ीद झुका चुकी। मैं ऑर्डर कर देता हूँ। ज़रार वेटर को खाना लाने का कह चुका। आनिया आकर पछता रही थी। खाने के वक्त मुसलसल आनिया मुसलसल इसकी नज़रों से खाइफ होती नज़रें झुका देती। आज तुम्हारे साथ खाना खाते हुए अच्छा लगा। इसके साथ चलते हुए ज़रार मुसलसल बोलता जा रहा था। आनिया तुम रुको, मैं अभी आया। ज़रार इसे आने का कहता फ्लावर शॉप की तरफ बढ़ा।
आनिया इसकी राह देखने लगी। ज़रार के हाथों में फूल था, चेहरे पर खुशी के रंग थे। ये फूल ज़रार ने कहते हुए इसकी तरफ बढ़ाया। आनिया ने खामोशी से थाम लिया। फूल को हाथ में लेते हुए वो इसे देखने लगी। ये किस लिए? आनिया ने सवालिया नज़रों से देखा। एक खूबसूरत से इंसान के लिए खूबसूरत सा फूल, उसकी निगाहों का तासर। आनिया नजरें न मिला सकी। थैंक्स, आनिया वह मुश्किल मुस्कुरा कर बोली। तुम मुस्कुरा देती यही मेरे लिए काफ़ी था। ज़रार की अगली बात पर आनिया की मुस्कुराहट गायब हुई थी। चले आनिया ने बात बदलनी चाहिए। ज़रार इसे मुस्कुरा कर देखता इसके हम कदम चला था। अब चाहे जो हो जाए ज़रार के साथ कभी नहीं जाऊंगी, आनिया ने मन ही मन सोचा। रानी ज़रार और आनिया को एक साथ देख हैरान थी। ज़रार मुझे तुमसे बात करनी थी। लाउंज से गुजर कर दोनों जा रहे थे। रानी ने रोक रोक दिया। आनिया इस पर नज़र डालती रुकी नहीं। क्या बात करनी थी? ज़रार ने संजीदगी से सवाल धरा। शाम को बाहर जाए? रानी नरमी से बोली। नज़रें इसकी तासरात को नोट कर रही थी। नहीं, मैं मसरूफ़ हूँ, मुमकिन नहीं। ज़रार इनकार करता रुका नहीं। इसके इनकार पर रानी तिलमिला कर रह गई। आज आनिया का बर्थडे है, वो यहाँ होती तो अर्तज़ा ने अफसरदगी से सोचा। मुसर्रत ने कंधे पर हाथ रखकर दबाव डाला। अर्तज़ा, मुझे यकीन है वो जहाँ होगी ठीक होगी। मुसर्रत ने इसे यकीन दिलाना चाहा। मुसर्रत, कैसे बताऊँ तुम्हें, वो इस शख्स के पास है जो मेरी जान का दुश्मन है। न जाने आनिया के साथ कैसा सलूक कर रहा होगा। अर्तज़ा ने सोचते हुए सर झुका दिया। मुलाजमा अंदर आई, पार्सल रख कर आनिया की तरफ मुड़ी, जो हैरान होकर देख रही थी। मुलाजमा ने फ़ोन आनिया को थमाया। आनिया जो ड्रेस भेजा है वो पहन लेना और तैयार रहना, शाम को मैं लेने आऊँगा। ज़रार इसे हुक्म दे रहा था। क्या मतलब, कहाँ जाना है? आनिया लहजा सख्त कर गई। तुम तैयार रहना वरना मैं खुद आ जाऊँगा। ज़रार ने कहने के साथ कॉल ही काट दी। एक तो ये बंदा हर बार अब बस अपनी मर्जी। आनिया ने गुस्से से इसका ख्याल झटका। मुलाजमा को फ़ोन थमाती वो बेड की तरफ बढ़ने लगी। नज़र नज़र पार्सल पर पड़ी। नहीं होती तैयार। आनिया गुस्से से पार्सल को सोफे पर फेंकती खुद पर कंफर्टर डालकर सो चुकी। शाम के साए गहरे हो रहे थे। ज़रार गाड़ी को पोर्च में रोकता तेज़ी से आनिया के कमरे की तरफ बढ़ गया। ओह, यहाँ तो नींदें पूरी की जा रही हैं। मुस्कुराहट दबाता ज़रार बेड के करीब आया। आनिया, आनिया, आनिया। ज़रार इसके कान के करीब झुका। वो ख्वाब की कैफियत में थी जो इनसे आंखों में खोई हुई थी। पानी में डूबते हुए इनसे आंखों ने इसका हाथ मजबूती से थाम रखा था। वो इन हाथों को थामे रखना चाहती थी। इसने अपना हाथ आगे बढ़ाया या इनसे आंखों को देखते हुए जहाँ इसके लिए सिर्फ अजनबियत थी, वो हाथ थामने लगी थी, मगर वो हाथ इसे झटक कर दूर हुए। वो तड़प के इन्हें थामने लगी, मगर वो स्याह आंखों वाला नज़रों से ओझल हुआ। आनिया उठ भी जाओ, ज़रार ने दोबारा पुकारा। वो नींद की कैफियत में बेदार हुई। ज़रार आनिया खौफजदा होती इसके सीने से टकरा गई।
अपने करीबी शख्स को पाना जिसे वो ख्वाब में भी खोने से डर रही थी। क्या हुआ? ज़रार परेशान सा इसके करीब हुआ, अपना चेहरा इसके सीने में छुपाए वो खौफ ज़दा सी इसकी शर्ट सख्ती से पकड़े हुए थी। क, क, कुछ नहीं भी नहीं। आनिया अपनी आवाज़ पर काबू पाती से दूर हटी। आप यहाँ पर? आनिया घबराहट छुपाते बोली। बाहर जाना था, ज़रार ने इसे याद दिलाया। मैं नहीं जाना चाहती। इसे नजरें मिलाए बिना वो बोली। तुम चलोगी और अच्छा महसूस करोगी। ज़रार के इसरार पर आनिया इनकार न कर सकी। ये शख्स मेरे हवासों पर सवार हो रहा है। शावर लेते हुए वो बार बार इसका ख्वाब सा सोच रही थी। रूम में आई तो ज़रार नहीं था। आनिया इत्मीनान से तैयार होने लगी। ब्लैक कलर का ड्रेस ज़ेब की आनिया ने आईने में नज़र डाली। हाफ आस्तीन जिसे से इसका दुधिया बाजू झलक रहा था। बालों को जोड़े में कैद करने लगी, मगर ज़रार की बात याद आई तो आनिया ने बालों को खुला छोड़ दिया। बाहर आई तो ज़रार इसी का इंतज़ार कर रहा था। आनिया के सरापे पर इसकी नज़र ठहर गई। चले, मुसलसल ज़रार के देखने पर आनिया नर्वस होकर बोली। हाँ। ज़रार नज़रें इसे हटाता आगे बढ़ा। मेरा हाथ छोड़ें। ज़रार के यकदम हाथ थामने पर आनिया ने आहिस्ता आवाज़ से एहतजाज किया, मगर वो तो बेनियाजी से इसका हाथ पकड़े आगे बढ़ने लगा। आनिया को इस पर जी भर कर गुस्सा आया। आपकी समाहतों से मेरी आवाज़ टकराई कि नहीं? झुंझला कर आनिया बोली। ज़रार ने रुख इसकी तरफ किया। लबों पर मुस्कुराहट ठहरी थी। ये हाथ मैं कभी नहीं छोड़ना चाहता। अफसुर्दगी इसके लहजे से साफ ज़ाहिर थी। पोर्च में आते ही आनिया इसे हाथ छुड़वाती पीछे बैठने लगी। आगे बैठो, ज़रार रोबदार लहजे में बोला। आनिया गुस्से से डोर को ज़ोर से खोलती फ्रंट सीट पर आ बैठी। गाड़ी में मुकम्मल खामोशी छाई रही। आनिया बार बार बाहर देखती या फिर रुख मोड़ कर ज़रार पर नज़र डालती, जो बेनियाज बैठा रहा। गाड़ी को वीरान रास्ते पर रोकते ही ज़रार इसकी तरफ पलटा। आनिया इसे ही देख रही थी। फ़ौरन चेहरा झुका लिया। ये पट्टी आंखों पर बांध लो। ज़रार की बात पर आनिया चौंकी। वजह? आंखों में सवाल थे। ज़रार ने खुद ही पट्टी आंखों पर बांधने लगा। ये क्या कर रहे हैं? यू छो, छो, छोड़ो। आनिया हाथ पैर मारने लगी। कुछ देर बर्दाश्त कर लो। वो नरम लहजे में इसरार करने लगा। आनिया को न चाहते हुए चुप रहना पड़ा। ज़रार ने तेज़ी से गाड़ी आगे बढ़ाई। आनिया को खौफ आ रहा था, मगर चाह कर वो बोल न सकी। तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? घबराहट इस पर हावी थी। गाड़ी रुक गई। ज़रार ने आनिया को एहतियात से हाथ पकड़ कर बाहर निकाला। हम कहाँ जा रहे हैं? आनिया मज़ीद खामोश न रह सकी। थोड़ी देर इंतज़ार कर लो, ज़रार इसके पास झुक कर बोला। एक तो ये शख्स इतने करीब आ जाता है। आनिया का दिल सोचते हुए ज़ोर से धड़का था। ज़रार ने नरमी से इसका हाथ अपनी मजबूत गिरफ्त में थाम रखा था। स्टेज के ऊपर चढ़ते ही इसने आनिया की पट्टी खोली थी। आनिया ने आंखें बाहर की तो जो मंजर इसकी आंखों के सामने था वो हैरान होकर ज़रार को देखने लगी। पूरा स्टेज फूलों से सजाया गया, रंग बिरंगी रोशनियों इसे मज़ीद दिलकश बना रही थी। सामने रखी टेबल पर बड़ा सा केक जो आनिया के नाम से सजाया गया था। ये क्या है? मैं आनिया बुखलाहट से बोल ही नहीं पा रही थी। आज स्पेशल डे है, तुम कैसे बोल सकती हो? ज़रार ने मुस्कुराते हुए कहा। आपको कैसे पता आज मेरा बर्थडे है? कुछ तौक़ुफ़ के बाद आनिया ने कहा।
इतना स्पेशल डे भला कौन बोल सक, कोई बुला सकता है? ज़रार इसे हैरान ज़रूर करता जा रहा था। केक काटो, ज़रार इसके चुप हो जाने पर मुस्कुराकर बोला। आनिया इसके हम कदम चलती टेबल के पास आई, मुस्कुराकर ज़रार की तरफ़ देखा, जो इसे ही देखी जा रहा था। आनिया ने केक काटा, ज़रार की तरफ़ बढ़ाते हुए इसके हाथ काँप रहे थे। ज़रार ने बाइट लेते हुए इसकी उंगली पर काट दिया। आउच! आनिया ने उंगली को थामा। केक अब खाने में मज़ा आया। ज़रार दिल फरेब नज़रों से देखता। आनिया की जान हलकान कर रहा था। आनिया इसकी बात पर लम पेंच कर रह गई। अब मेरी बारी है तुम्हें केक खिलाने की। ज़रार कहने के साथ केक काटने लगा। नहीं ज़रूरत। नहीं, मैं खा लूँगी। आनिया इनकार करती रही। ज़रूरत क्यों नहीं है? ज़रार मुस्कुराहट दबाता केक किसे खिलाने लगा। आधे से ज़्यादा केक इसके लबों पर लगा था। आनिया टिश्यू उठाने लगी, मगर इसकी कोशिश नाकाम करता ज़रार उंगलियों से इसके लबों को छूने लगा। इसकी हद पार करने पर आनिया को गुस्सा आया। प्लीज़ दूर रहें। हाथ चटकती आनिया पीछे हटी। नागवारी साफ़ ज़ाहिर थी। क्या हुआ? मैं तो हेल्प कर रहा था। ज़रार का लहजा नरम। इसे इतना ही बुरा लगा। मुझे आपकी मदद नहीं चाहिए। आँखों में गुस्सा झलका। ज़रार जब्त करके पीछे हटा। मूड तो इसका सख्त खराब हुआ था। ये गिफ्ट तुम्हारे लिए। कुछ तौक़ुफ़ के बाद ज़रार ने बात का आगाज़ किया। इसकी ज़रूरत नहीं है। डिनर करते हुए आनिया इनकार कर गई। रख लो तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट है। जब दिल करे फेंक देना। ज़रार इसरार करने वाले अंदाज में कहता। गिफ्ट इसके हाथ, इसके करीब रख चुका था। आनिया खामोशी से सर झुका गई। आनिया को गाड़ी में ही नींद आ गई। ज़रार ड्राइविंग में मसरूफ़ रहा। इस पर नज़र पड़ी तो हैरान हुआ। आनिया को जाग, जगाने लगा, मगर आनिया बेनियाज सी गहरी नींद सोई रही। ज़रार बार बार इसे आवाज़ें देता रहा, मगर कोशिशें नाकाम हुई। देर रात को दोनों घर वापस आए। बालकनी में खड़ी रानी की नज़र हट ही नहीं रही थी। ज़रार आनिया को बाहों में लिए पोर से आ रहा था। रानी सुलग कर रह गई। अभी नहीं तो एक दिन तुम पर मेरी मोहब्बत ज़रूर असर करेगी। आनिया को बेड पर लटाता ज़रार देर तक सोचता रहा। ज़रार जाने लगा, मगर नींद में डूबी आनिया ने इसका हाथ नहीं छोड़ा। ज़रार वहीं इसके करीब फासला रखकर लेट गया। नज़रें इसके चेहरे पर जमी हुई थी। मुझे तुमसे कभी मोहब्बत नहीं हो सकती। ज़रार को रानी की बातें याद आई तो गुस्से से रुख मोड़ लिया। सुबह सूरज की रोशन किरणें इसके रुखसारों पर पड़ रही थी। आनिया ने आँखें खोली तो करवट बदलते हुए किसी का वजूद ही अपने गिर्द अपने गिर्द महसूस हुआ। खौफ की एक लहर इसके पूरे वजूद में सरायत कर रही थी। आनिया ने डरते हुए बाएँ मुड़ कर देखा कितने सुकून से वह शख्स सो रहा था। हर फिक्र से आज़ाद दूसरों की ज़िंदगी उजाड़ कर आनिया ने दुख से आ भरी। क्या किसी पर कत्ल करते हुए इसके हाथ कांपे होंगे? आनिया ने इसके हाथों को देखा। कहीं ख्यालात इसके जहन में आ रहे थे। तुम ऐसे क्यों हो ज़रार? तुम आम इंसानों की तरह ज़िंदगी क्यों नहीं जीते? किसी को कत्ल करके तुम कैसे पुरसकून नींद सो सकते हो? काश तुम अच्छे होते। आनिया ने डरते हुए लब खोले। इसके गाल को छुआ। वो जो कब से आँखें बंद किए इसकी बातें सुन रहा था। आनिया के लमस ने इसे आँखें खोलने पर मजबूर किया। आनिया तो इसे जागते देख बौखला गई, फ़ौरन हाथ खींच लिए। क्या इसने मेरी बातें सुन ली होगी? दिल में शोर उठा। ज़रार इसकी हरकत पर मुस्कुरा दिया। आनिया तो शर्मिंदगी से निगाह ऊपर न कर सकी।
आनिया, तुम बहुत अच्छी लड़की हो। ज़रार ने इसका गाल को पचकारा। आनिया दम साधे इसकी हरकत पर हैरान और परेशान हो गई। काश तुम्हारे हाथ किसी के खून से रंगे ना होते। आनिया इसके लमस पर सोचते हुए जख्मी सा मुस्कुराई। गुड मॉर्निंग। ज़रार इसके पास से उठ गया। आप यहाँ मेरे रूम में क्या कर रहे थे? जहन बेदार हुआ। आनिया ने झट से सवाल दागा। तुम मेरा हाथ ही नहीं छोड़ रही थी, फिर कैसे तुम्हें छोड़कर जा सकता था? ज़रार की बात पर आनिया जवाब न दे सकी। तैयार होकर बाहर आ जाना, साथ में नाश्ता करते हैं, ज़रार इसे कहता चला गया। आनिया देर तक बंद होते दरवाजे को देखती रही। नज़र टेबल पर रखे गिफ्ट पर पड़ी। हाथ बढ़ाकर आनिया ने गिफ्ट खोला। खूबसूरत सा हार्ट शेप में बना पेंट्रेट आनिया ने इसे खोला। दोनों अतराफ इसकी तस्वीर थी, मगर ज़रार इसके हमरा खड़ा था। आखिर इन सब की क्या वजह हो सकती है? आनिया सोच कर रह गई। ज़रार से मोहब्बत का वो सोच तक नहीं सकती थी जो इसके भाई का दुश्मन था। इससे मोहब्बत वो कैसे कर ले? इसके करीब आना आनिया के लिए ही मुश्किल खड़ी कर रहा था। नाश्ते के दौरान ज़रार ही बोलता रहा, वैसे तुमने गिफ्ट देखा था? ज़रार ने सरसरी सा पूछा। आनिया यकदम इसके सवाल पर बौखलाई, नहीं मुझे वक्त नहीं मिला आनी देखने का। आनिया ने नज़रें चुरा ली, ओह ये तो बुरा हुआ। ज़रार को जैसे सुनकर अफसोस हुआ। आनिया ने बगौर जायजा लिया, बाद में देख लूँगी। इसे अफसुर्दा देख आनिया झट से बोली, गुड। ज़रार धीमे से मुस्कुराने लगा। आनिया इसे नज़रें नहीं हटा पाई। ज़रार कहाँ है रानी? खाली कमरे को देखकर वापस लौटी तो मुलाजमा से पूछताछ करने लगी। वो अभी आनिया मैम के साथ कहीं बाहर गए हैं। मुलाजमा की बात पर रानी सुलग कर रह गई। इस लड़की का कोई इंतज़ाम करना पड़ेगा। रानी सोच में पड़ी, आपको डर नहीं लगता? मैं भाग भी सकती हूँ। आनिया साहिल समुद्र पर चलती ज़रार की तरफ मुड़ी, जो इसे दो कदमों की दूरी पर था। तुम भाग नहीं सकती। ज़रार पुरएतमाद होकर गोया हुआ, इतना यकीन क्यों है? आनिया हैरत से रुक गई, क्योंकि मैं जानता हूँ तुम मेरी आदी हो गई हो। ज़रार कितने यकीन से कह रहा था। चंद पल तो आनिया भी इसकी बात को झुठला नहीं सकी। घर चलते हैं, का, मौसम काफ़ी ख़राब हो रहा है। बात बदलती आनिया इसके रूबरू आ खड़ी हुई। हाँ चलते हैं, ज़रार आसानियत से बोला। शाम ढल चुकी थी, बारिश बरसना शुरू हो गई। बारिश। आनिया ने विंडो से बाहर देखते हुए सरगोशी की। ज़रार का डोर खोलता देख आनिया हैरान हुई। ज़रार बारिश में खड़ा भीग चुका था। आनिया की तरफ का डोर खुला जो हैरत से देखती रही। ज़रार इसका हाथ पकड़कर बाहर ले आया। दोनों बारिश में भीगते जा रहे थे। बारिश की बूंदों को हाथ में छूती आनिया मुस्कुराई थी। ज़रार दिलचस्पी से इसके तासरात नोट कर रहा था। मुझे लगता है चलना चाहिए, हम काफ़ी भीग चुके हैं। आनिया इसकी तरफ मुड़ी। मेरा भी दिल नहीं है। दूसरी तरफ जाना भी इनकार था। आपको बारिश अच्छी लगती है? बारिश में से खुश देख आनिया पूछे बिना न रही। मुझे बारिश बहुत पसंद है क्योंकि ये तुम्हें बहुत पसंद है। ज़रार इसका हाथ थामता आगे बढ़ा। आनिया ने इस बार इसका हाथ नहीं झटका, इसका हाथ मजबूती से थाम लिया। बारिश तेज़ हुई थी मगर वो एक दूसरे का हाथ थामे बारिश में भीगते रहे। आनिया ने आंखें बंद कर ली।
ज़रार इसे ही देख रहा था। इसकी आंखों से आंसू के कतरे बह रहे थे। मैं जानती हूँ ये पल दोबारा कभी नहीं आएंगे। ज़रार के हाथ को वो उंगलियों से छू रही थी। तुम्हें पाने की ख्वाहिश मुझे बर्बाद कर देगी। मैं अपने भाई को नहीं खो सकती। मैं तुमसे कभी भी मोहब्बत नहीं कर सकती। ज़रार, तुम कभी वो इंसान बन ही नहीं सकते जिसे आनिया मोहब्बत करती है। दिलो दिमाग में जंग शुरू थी, मगर आनिया दिल के फैसले पर नहीं झुकी। अर्तज़ा कैसे हो तुम? खालिद महमूद इसके कैबिन में आया। अर्तज़ा अपनी फाइल समेट रहा था। सर कुछ समझ नहीं आ रही, न जाने अब इसकी क्या डिमांड होगी। अर्तज़ा सर जोड़ कर बैठा था। तुम फिक्र मत करो अर्तज़ा, फ़िलहाल ये सब बर्दाश्त कर लो। जज से बात हुई थी मेरी, वो भी यही कह रहे थे कि तुम्हें कुछ वक्त मुअत्तल होने का ड्रामा करना पड़ेगा। खालिद धीरे से बोला, सर आपकी बात सही है, वरना वो शक शक में पड़ेगा। इसकी नज़र मुझ पर टिकी हुई है। अर्तज़ा ने आहिस्ता से सरगोशी की। तुम्हें इसलिए एहतियात करनी चाहिए, आनिया की ज़िंदगी का सवाल है। खालिद का लहजा धीमा पड़ा। वही कुछ दूर सुफियान इनकी बातें रिकॉर्ड करके सुनता रहा। तलालिश तुम ज़रार की जान के दुश्मन क्यों बने हो हुए हो? रानी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर घर आ चुकी थी। तलालिश मिलने आया तो शिकवा का ना हुई। तुम्हें बस ज़रार की फ़िक्र पड़ी रहती है। तलालिश का मूड ख़राब हुआ। तुम जानते हो मैं ज़रार को चाहती हूँ। रानी दोबारा ज़रार का जिक्र छेड़ बैठी। ओके बस। तलालिश उठ गया। अपना ख्याल रखना, दोबारा नहीं आ रहा। तलालिश इससे कहता रानी की बात अनसुनी करता तेज़ी से बाहर निकला। पता नहीं इसे हो क्या गया है। रानी को फिक्र सताने लगी। तुम कैसी हो अब आनिया? रानी के कमरे में आई। ठीक हूँ अब तक तो, रानी ने उकताहट से जवाब दिया। आनिया ज़रार के आते ही कमरे से बाहर निकल गई। ज़रार ने महसूस किया आनिया इसे दूर रहने की कोशिश कर रही थी। आनिया ज़रार इसे पुकारता हुआ अंदर आया। जी आनिया नज़र डाले बिना बोली, मेरा गिफ्ट तुम्हें पसंद नहीं आया? ज़रार की नज़र टेबल पर पड़े गिफ्ट पर पड़ी। नहीं, मुझे आपका गिफ्ट नहीं चाहिए। आनिया बिना किसी तहमीद के गोया हुई। ज़रार इसके सपाट चेहरे को देखकर रह गया। आनिया मैगजीन लेकर बैठ गई। इसकी खामोशी पर ज़रार खुद भी मज़ीद न रुका। आनिया इसके जाते ही खाली नज़रों से गिफ्ट को देखने लगी। शाम के डिनर पर मुलाजमा के बुलाने पर भी आनिया ना गई। ज़रार से पूछ पूछ भी पूछने भी नहीं आया था। आनिया को सोच कर अफसोस भी हुआ। इतना सब कुछ इस लड़की के लिए कर रहा हूँ, मजाल है जो मेरी मोहब्बत का इकरार भी करें। ज़रार चेयर पर सर टेक कर आनिया का सोचने लगा। सुबह सुबह इसका बदला बदला अंदाज नोट कर रहा था। आनिया बालकनी से बाहर झांक रही थी। नज़र ज़रार से टकराई जो लॉन में खड़ा इसे देखकर मुस्कुराया। आनिया वहाँ से हट गई। तड़पा लो जितना तड़पना है। ज़रार इसके जाते सुलग कर सोचने लगा। मैं न इसकी तरफ देखूंगी न इसे मौका दूंगी। आनिया मन ही मन में सोच चुकी थी। आनिया अपना नाश्ता किचन से लेकर कमरे में आई। तुम नाश्ते पर क्यों नहीं आई? ज़रार इसके कमरे में आया तो आनिया ने मैगजीन पर से नजरें हटाई। मैं नाश्ता कर चुकी थी। ज़रार पर दोबारा नज़र डाले बिना आनिया ने जवाब दिया।
अच्छा मेरे बिना, ज़रार खफकी से कहता इसके पास आया। जाते हुए दरवाज़ा बंद करते जाइएगा, मैं थोड़ी देर आराम करना चाहती हूँ। मैगजीन को रखती आनिया बेजारी से बोली। ज़रार इसके लहजे पर ठटका। कल जो आनिया इसके साथ थी, ये वो आनिया इसे अलग ही लग रही थी। ओके गुड बाय, ज़रार जिद होकर कहता वापस चला गया। उफ, शुक्र है आनिया ने सुख का सांस लिया। आनिया किचन में आई, गैस खुला हुआ था जिस पर आनिया का ध्यान नहीं गया। आनिया चूल्हा जलाने लगी जब तेजी से ज़रार ने पीछे किया और उस आनिया दीवार से बुरी तरह टकरा गई, मगर नज़र ज़रार पर गई। मुलाजमा को आवाज़ देकर ज़रार ने बुलाया। जी जी साहब। मुलाजमा इसे गुस्से में देखकर परेशान हुई। गैस लीक हो रहा है, ये किसने किया? ज़रार तेज़ आवाज़ में बोला। आनिया ने चौंक कर ज़रार को देखा। वो इसके लिए परेशान हो रहा था, इसे हैरत हुई थी। साहब मुझे नहीं पता, मुलाजमा डरते हुए बोली। आइंदा के बाद ख्याल रखना, मुलाजमा को कहता ज़रार ने आनिया पर नज़र डाली। दीवार के सहारे खड़ी वो ज़रार से नज़रें चुरा रही थी। आनिया रूम में आई ज़रार के साथ वो अपने तलख रवैये का इसे दुख हो रहा था। ज़रार तुम यहाँ पर? रानी इसे अपने कमरे में देखकर खुशगवार हैरत से बोली। ये तुम क्या कर रही थी? ज़रार रानी को बाजू से खींचता कराया। मैं, मैंने कुछ नहीं किया सच में। रानी घबरा गई। बनो मत। ज़रार को इसके झूठ पर गुस्सा आया। तुम इस लड़की को मारने की कोशिश कैसे कर सकती हो? ज़रार सख्त लहजे में कहने लगा। तुम्हें उस लड़की की इतनी परवाह क्यों हो रही है? ऐसा तो नहीं तुम उसे मोहब्बत करने लगी हो? रानी सुलग कर बोली। रानी जस्ट शट अप, वो लड़की मेरा। ज़रार की नज़र दरवाजे के पास झांकती इन सब आंखों पर पड़ी। रानी देखो, वो लड़की मेरे लिए हर चीज़ से बढ़कर है, तुम उसे कोई नुकसान देने की दोबारा हिम्मत भी मत करना। ज़रार ने उंगली उठाकर तनबिया किया। रानी इसकी बात पर सदमे में थी। आनिया वापस पलट गई। ज़रार को रानी के कमरे में जाता देख वो इसे बात करने आ रही थी, मगर इसे यहाँ आकर अफसोस होने लगा। शाम तक वो अपने कमरे से बाहर ना निकली। ज़रार शाम को इसके रूम में आया। आनिया तबीयत ठीक है तुम्हारी? ज़रार परेशान सा इसके पास आया। हाँ, आनिया ने मुख्तसर जवाब दिया। ओके बाद में मिलते हैं। आनिया के चेहरे पर उकताहट देख ज़रार मज़ीद न रुका। ज़रार से दूरी बनाए रखना खुद आनिया को बेहतर ही लगा। वक्त तेज़ी से गुजर चुका था। यहाँ इसे महीना हो चुका था। अपनों से दूर वो जिसकी पनाहों में थी, उस शख्स से मोहब्बत का इकरार आज भी आनिया हुसैन के लिए इतना ही दुश्वार गुजरा था। इस पूरे महीने ज़रार ने से जितना फासला वो बनाती वो उतना ही उसके पास आ जाता। इसे भूलना जिस कदर मुश्किल था उसे पाना उतना ही नामुमकिन था। बेड पर लेटी वो अपने ख्यालों में गुम थी। यहाँ इसे एक महीना गुजर चुका था। फरार होने की तमाम कोशिशें बुरी तरह नाकाम हो चुकी थी। आनिया सोच सोच कर हलकान हो रही थी। यहाँ से जाए भी तो कैसे? ज़रार कब आया इसे खबर भी ना हुई। अपने पास किसी की मौजूदगी महसूस होने पर आनिया ने चेहरा ऊपर किया। बिल्कुल करीब लेटे ज़रार को देखकर इसकी चीख निकल गई। क्या हो गया है? ज़रार तो इसके चीखने पर खासा परेशान हुआ। आनिया फ़ौरन बेड से नीचे उतरी। दुपट्टा अपने गिर्द लपेटा इसकी मौजूदगी से खौफ में मुब्तला कर रही थी। आप क्यों आए हैं? आनिया ने डरते डरते पूछा। ज़रार इसे देखकर मुस्कुराया। तुम तैयार हो जाओ, शाम को बाहर जा रहे हैं।
ज़रार के नरम लहजे पर भी इसके अंदर का डर कम नहीं हुआ था। मैं नहीं जा सकती। आनिया का दिल चाहा साफ ही मना करती, मगर इनकार करके अपनी शामत भी नहीं ला सकती थी। तुम तैयार रहना फिर। ज़रार इसकी खामोशी पर बोला। जी जी जी, लब काटते हुए आनिया बोली। ज़रार जाते जाते वापस पलटा। आनिया की साँसें यकदम तेज़ हुई। ज़रार को अपने पास आता देख आनिया की जान सूली पर लटक गई। आप मुझसे दूर रहें, आनिया ने डरते हुए कदम पीछे लिए। वो बुरी तरह डर रही थी। मैं दूर रहूँ? सामने वाला लहजे में गुस्सा लिए इसके रूबरू आया। आ, आप मुझे डरा नहीं सकते। आनिया ने हाथ उठाकर दूर रहने का इशारा किया। ज़रार मुस्कुराया। तुम्हें डरने की क्या ज़रूरत, मैं तो तुम्हारा डर ख़त्म करना चाहता हूँ। आनिया का चेहरा हाथों में लिए वो मदहोशी से बोला, आ, आप बुरे हो। आनिया कांपते होठों से बोल पाई, मैं आपसे डरती नहीं हूँ। इसकी आँखों में देखते हुए भी वो खौफ पर काबू न पा सकी। ज़रार के गालों पर बेसाख्ता डिम्पल पड़ा था। तुम्हारा सिर्फ डिम्पल अच्छा है, तुम नहीं। आनिया ने दिल में सोचते हुए नजरें इसे हटा दी। ज़्यादा मेरे बारे में मत सोचो, शाम को रेडी रहना। ज़रार इसके गाल को उंगली से उंगली की पूर से छूता बाहर निकल गया। ये शख्स क्यों मेरे पास आ जाता है? सर हाथों में थामे आनिया बेड पर ढह सी गई। शाम को आनिया ज़रार के हमरा बाहर गई हुई थी। दोनों रेस्टोरेंट में बैठे बातचीत कर रहे थे। खाने के बाद दोनों वॉक कर रहे थे। गाड़ी से वो दोनों थोड़ी देर थे दूर थे जब किसी ने फायर किया। आनिया और ज़रार यकदम दूर हटे थे। कोई नकाब में पोशीदा था। वो जो कोई था ज़रार से छुपा न रहा। ज़रार आनिया का हाथ पकड़ता इसे गाड़ी में बिठा चुका। गन इसने संभाल ली। ज़रार प्लीज़ चलो। आनिया इसे आवाज़ें देती रही। विंडो से बाहर गोलियों का शोर इसे सुनाई दिया। आनिया सहम कर कानों पर हाथ रख चुकी। तलालिश बाइक पर सवार था। ज़रार की गोली इसकी टांग को चीरती हुई गुजरी। तलालिश के लिए बाइक हैंडल करना मुश्किल हो गया। ज़रार पर दो तीन बार फायर करते ही बाइक को तेज़ी से भगा गया। कुछ देर गुजरी जब डोर खुला था। आनिया ने घबरा कर ज़रार को देखा, जिसके बाजू पर खून बह रहा था। ब्लू शर्ट खून से रंग चुकी थी। ये सब क्या था? ज़रार को देखते ही आनिया हड़बड़ा कर बोली। ज़रार तेज़ी से गाड़ी को आगे बढ़ा गया। कुछ नहीं था, तुम ज़्यादा परेशान ना हो। इस पर नज़र डाले बिना ज़रार ने जवाब दिया। ज़रार ये सब क्या है? लॉन्च में रानी और रमेश इसकी हालत देखकर इसकी तरफ बढ़े। कुछ नहीं हुआ, मामूली चोट है, ज़रार ने तसल्ली दी। आनिया इसके पीछे ही ठहरी हुई थी। आनिया खामोशी से कमरे की जानिब बढ़ गई। पक्का इस लड़की के भाई ने ही वार किया होगा, रानी तलखी से बोली। रानी तुम अपने काम से मतलब रखो, ज़रार ने झटक दिया। अच्छा छोड़ो इन सब बातों को, रमेश ने दरमियान में मुदाखलत की। रानी गुस्से से वापस पलट गई। मैं अपने रूम में जा रहा हूँ।
कोई ना आए। ज़रार गुस्से से कहता रुका नहीं, रमेश इसे देखता रह गया। तलालिश कुछ वक्त गुजार आज़ादी से जी लूँ, मगर ज़्यादा वक्त तक नहीं। ज़रार गुस्से से टेबल पर मुक्का मारता बोला। तलालिश सोफे पर गिरा, टांग पर पट्टी लपेट चुका। आज ज़रार ने मुझे देख लिया होता तो न जाने क्या हो जाता। तलालिश सोच में पड़ा। आनिया मुसलसल करवटें बदल रही थी। जो कुछ हुआ था वो भूल नहीं पा रही थी। ज़रार की जान कौन ले सकता था? इसे रह रह कर इसकी फ़िक्र सताने लगी। रात का पहर था। आनिया जाग रही थी जब ज़रार अंदर आया। वो इसकी हा आहट पर आंखें सख्ती से बंद कर चुकी। तुम क्या मेरे जज्बात से अनजान हो? क्या मेरी आंखों में अपने लिए मोहब्बत तुम्हें नज़र नहीं आ रही? आनिया, मैं तुम्हें कैसे बताऊं? ज़रार कहते हुए यकदम खामोश पड़ा। आनिया की लर्ज़ती पलकें कांपते होंठ ज़रार ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। आनिया के हाथों को मजबूत गिरफ्त में पकड़ा। आनिया साकत पड़ी रही। दिल था जो तूफानों की जर में था। ज़रार इसकी पलकों को उंगली की पूरों से छू रहा था। आनिया ने सख्ती से चादर का कोना पकड़ लिया। अपने करीब इस शख्स का वजूद इसे इम्तिहान में डाल रहा था। I love you Ania. ज़रार इसके माथे पर गिरे बालों को पीछे करता उंगलियां इसके गालों पर फेरने लगा। काश तुम मेरी मोहब्बत को समझ सकती। ज़रार अफसुर्दगी से कहता इसके हाथों को आहिस्तगी से छोड़ता उठा। आनिया ने आखिरी बार इसके अल्फाज सुने। ज़रार की आहट अभी से दरवाजे के पास सुनाई दी। डोर बंद होने की आवाज़ पर आनिया ने आंखें डरते हुए खोली। हाथ कांप रहे थे। ये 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 शख्स क्या चाहता है? आनिया चेहरा हाथों में छुपाए रोने लगी। देर तक शावर लेती रही। ज़रार का छूना इसे तकलीफ दे रहा था। सुबह होने तक आनिया साकत सी खिड़की के बाहर तुलू होते सूरज को देख रही थी। मैम सर ने बुलाया है, नाश्ता कर ले। मुलाजमा अंदर आई। मुझे भूख नहीं है, अटक कर कहती। आनिया नज़र डाले बिना कहा। मुलाजमा के जाते ही आनिया खुद को शीशे में, खुद को आईने में देखने लगी। सब आंखें सुर्खी माइल हो चुकी थी। क्यों तुम मुझे खुद से मोहब्बत पर मजबूर कर रहे हो? आंसुओं को बुरी तरह रगड़ती आनिया खुद से बोली। आनिया ज़रार पुकारता अंदर आया। आनिया सहम कर मुड़ी। सब आंखों में नमी उतरी। तुम रो रही थी? ज़रार परेशान होता इसके करीब आया। आ, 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 आप जाएं यहाँ से। आनिया पीछे हटी। आनिया मेरी तरफ देखो, किसी ने तुमसे कोई बात की है? कुछ हुआ है? ज़रार का लहजा सख्त हुआ। आनिया के पीछे हटने पर नरमी से बाजू पकड़कर अपने रूबरू किया। आनिया ने सख्ती से आंसू को बहने से रोका। प्लीज़ आप जाएं, से इसकी हलक से निकली। आनिया क्या हुआ? देखो मेरी तरफ। ज़रार ने नरमी से इसका चेहरा ऊपर किया। आनिया को लगा वो ज़रार के सामने हार जाएगी। प्लीज़ आनिया ने हिचकी बड़ी और इल्तिजा की। अच्छा जब दिल करे मुझे बता देना, ठीक है? ज़रार इसकी आंखों में देखता बोला।
इतनी परवाह, इतनी मोहब्बत आनिया समझ नहीं पा रही थी। इसकी मोहब्बत दिखावा तो इसे हरगिज़ नहीं लग रही थी। ज़रार चला गया था। आनिया फूट फूट कर रोने लगी। खुदा मेरा इम्तिहान न लो, इस शख्स की मोहब्बत मुझे कहीं का नहीं छोड़ेगी। गिरते हुए वह दुआ गो थी। कितनी मुश्किलों से आनिया खुद को तैयार कर पाई थी ज़रार से बात करने के लिए। आनिया इसके रूम की तरफ सुस्त कदमों से बढ़ी। दरवाजे पर दस्तक देते हुए हाथ कांपे थे। इजाज़त मिलते ही आनिया अंदर आई। तुम यहाँ पर? ज़रार फ़ोन रखता हैरान होकर पलटा। मुझे बात करनी थी। अल्फाज टूट कर अदा हुए। बोलो क्या बात है? ज़रार का नरम लहजा आनिया के लिए बात करना ही मुश्किल हो रहा था। प्लीज़ मुझे जाने दे, मेरा क्या कसूर? दुश्मनी आपकी मेरे भाई से है, मुझे किस बात की सज़ा मिल रही है? आखिर कब तक मुझे कैदी बना कर रखेंगे? आंसू इसके रुखसारों पर बह रहे थे। तुम जाना चाहती हो तो मैं नहीं रोकूंगा। मैं रमेश से कह देता हूँ तुम्हें घर पहुँचा दे। कहने के साथ ज़रार रमेश को फ़ोन मिला चुका। आनिया की तरफ इसने रुख मोड़ लिया। साकत सी आनिया वहीं खड़ी से देखती रही। फ़ोन रखते ही ज़रार इसकी तरफ पलटा। तुम तैयारी कर लो, रमेश अभी आता होगा। लहजा वैसा था मगर अंदाज बदल चुका था। आनिया सर को खम देती इसके बेतासर चेहरे को देखती वापस पलट गई। क्या इसे कुछ और नहीं कहना था? मुझे अलविदा तक नहीं किया। कमरे में आते ही आनिया का दिल बोझल हुआ। रमेश आनिया को सही सलामत इसके घर पहुंचा दो। ज़रार ने आने की वजह बताई। रमेश ने हैरत से इसे देखा। क्या मतलब तुम इस लड़की को आज़ाद कर रहे हो? रमेश ने चौंक कर पूछा। रमेश कोई सवाल नहीं, लड़की सही सलामत अपने घर पहुंच जाए। ज़रार ने फ़ोन उठा लिया और नज़रें रमेश से हटा दी। रमेश साफ समझ चुका था वह इस लड़की के बारे में मज़ीद बात नहीं सुनना चाहता। लाउंज में खड़ी आनिया रमेश का इंतज़ार कर रही थी। चले रमेश, आनिया के पास आता बोला। हम हाँ। आनिया चौंक कर देखती इसके हमरा चलने लगी। रमेश मैं क्या एक बार ज़रार से मिल सकती हूँ? लाउंज अबूर करते हुए अचानक आनिया रुक कर बोली। रमेश हैरान था मगर जाने की इजाज़त दे दी। आनिया तेज़ी से जीने चढ़ती ज़रार के कमरे के करीब पहुंची। दरवाज़ ज़रार दरवाज़ा खोला। आनिया देर तक सोचती आहिस्तगी से दस्तक देने लगी, मगर दूसरी जानब खामोशी छाई रही। आनिया जानती थी ज़रार अंदर है, मगर आखिर क्यों वो इसकी पुकार नहीं सुन रहा। दिल सोच कर जोर से धड़का था। ज़रार प्लीज़ मैं चली जाऊंगी, एक बार प्लीज़ डोर खोल दो। आनिया इल्तिजा करने लगी। ज़रार प्लीज़ ना। आनिया रो देने को थी। आहट इसे दरवाजे के करीब सुनाई दी, मगर आखिर क्यों ज़रार इसकी नहीं सुन रहा था। आनिया को दुख हुआ। काफ़ी वक्त गुजर चुका था। रमेश आया।
चलें देर हो जाएगी, रमेश ने धीरे से पुकारा। आनिया ने पलट कर नमी पहुंची। रमेश खामोशी से इसके हमरा चलने लगा। आखिर क्यों ऐसा कर रहे हो? एक बार तो मेरी बात सुन लेते। गाड़ी में बैठते हुए अजियत का शिकार रही। जाने की तमाम कोशिश दम तोड़ चुकी थी। यहाँ से जाने का भी इसे सिर्फ दुख हो रहा था। बट रमेश ने झटके से गाड़ी को रोका। फ़ोन हाथ से छूटते हुए बचा। इसके हाथ कांप रहे थे। खुद आनिया परेशानी से देखने लगी। ज़रार ठीक तो हैरानी की बात पर रमेश गोया हुआ, जो इसे जल्द आने का कह रही थी।
आनिया ज़रार का ज़िक्र सुनकर अजियत से दो चार हुई। रमीज़ आनिया की तरफ़ पलटा, तुम फ़िक्र मत करो, ड्राइवर तुम्हें छोड़ देगा। आनिया को तसल्ली देता रमीज़ उतरने लगा। मुझे नहीं जाना। जो जगते हुए आनिया ने लब खोले। रमीज़ चौंका मगर कहा कुछ नहीं, तुम्हें ड्राइवर पहुँचा देगा। रमीज़ गाड़ी से उतर के आनिया भी डोर खोलते इसके पीछे आई। प्लीज़ मुझे नहीं जाना। लहजा इल्तजाइया लीजिए हुए था। रमीज़ चंद पल तो सोच में पड़ा। आनिया की नज़रें साफ़ इशारा कर चुकी थी। इसे ज़रार की फ़िक्र क्यों हो रही थी? ओके चलो, रमीज़ गाड़ी की तरफ़ बढ़ा। आनिया भी तेज़ी से गाड़ी में बैठी। रमीज़ ने खामोशी से गाड़ी आगे बढ़ा दी। आनिया सर झुकाए ज़रार के लिए दुआ मांगने लगी। गाड़ी हॉस्पिटल के पार्किंग एरिया में रुकी थी। आनिया तो ज़रार को देखने के लिए बेचैन थी। ज़रार की नज़र रमीज़ के साथ दाखिल होती आनिया पर ठहर गई। तुम इसे क्यों लेकर आए हो? ज़रार का लहजा सख्त तलख ही रहा। आनिया इसकी बेमुरवती पर तड़पी। ज़रार बाद में बताऊँगा। रमीज़ इस वक्त आनिया की मौजूदगी में बोलने से कतराया। इसे ले जाओ यहाँ से। ज़रार ने नज़रें फेरी। आनिया का दिल इसके सर्द रवैये पर हो गया। ज़रार प्लीज़, रमीज़ ने इसरार करना चाहा, इसे मेरी नज़रों से हटाओ। आँखों पर बाजू रखते हुए नफरत की इंतहा पे था। आनिया के लिए मजीद रुकना महाल था। किसी की तरफ़ देखे बिना आनिया बाहर निकल गई। यार हो क्या गया है तुम्हारा? सुनकर इसने जाने का फैसला बदला और एक तुम हो कि जो ऐसा कर रहे हो। रमीज़ ने इसे एहसास दिलाना चाहा, तुम भी जाओ यहाँ से। ज़रार ने यकलख्त निगाहें फेर ली। रमीज़ अफसोस से देखता चला गया। शिकारी खुद शिकार हो गया। ज़रार ने सोचते हुए सुकून से आँखें बंद कर ली। मुझे यकीन था आनिया, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। तुम्हें यहाँ, तुम्हें आना ही था मेरे पास। चेहरे चेहरे हर फतह की मुस्कुर, चेहरे पर फतह की मुस्कुराहट थी। आनिया रमीज़ के साथ वापस चली आई। कमरे में बंद वो मुसलसल ज़रार के रवैये का सोच कर रोती रही। शाम को रमीज़ ज़रार को घर ले आया। अपने कमरे में वो आराम कर रहा था। रमीज़ के जाते ही दरवाजे पर दस्तक हुई। रानी का सोचते हुए ज़रार ने इजाज़त दी, मगर आनिया को अंदर आता देख इसके चेहरे पर गुस्से से रगे तन गई। जाओ यहाँ से, ज़रार ने सख्त मेहरी दिखाई। प्लीज़ ज़रार, आनिया इसके चेहरे पास आई, इसके कंधे पर हाथ रखना चाहा। मैं क्या कह रहा हूँ? ज़रार कहर ज़दा लहजे में चीखा। आनिया सहम कर पीछे हटी, इसका बदला हुआ अंदाज इसे अंदर तक तोड़ चुका था। तुम ऐसा कर सकते हो ज़रार, मैं, मैं, तुम जाना चाहती थी मेरी तरफ़ से आज़ादी आज़ादी हो, जाओ अब। ज़रार ने इसकी बात रश्तकी से काट दी। आनिया के चेहरे पर आँसू बहे। मैं नहीं जा रही तुम्हें छोड़कर, चाहे जो कर लो, मैं वापस नहीं जा रही। आँसू चेहरे पर रगड़ती वो बराई आवाज़ में बोली, तुम्हें जाना पड़ेगा। ज़रार ने चेहरे का रुख इसकी तरफ़ फेरते हुए सद मेहरी दिखाई। मुझे मत निकालो अपनी ज़िंदगी से। आनिया ने इसका हाथ थाम लिया। कल इन हाथों को तुमने झटक दिया था, आज इन्हें थामने के लिए तुम तड़पोगी। ज़रार ने लबों तले मुस्कुराहट दबाई। प्लीज़ ना दूर मत करो। आनिया सिसक पड़ी। प्लीज़ आनिया जाओ यहाँ से। ज़रार का लहजा धीमा पड़ा था मगर सर्द मेहरी कम ना हुई। आनिया यकटक इसे देखती रही। ज़रार प्लीज़।
प्लीज़ ज़रार ने इसरार किया। आनिया बिना कुछ कहती रोती हुई कमरे से निकली। ज़रार ने सर बेड क्राउन से टेक लगा दी। कहा था एक दिन हार जाओगी मुझसे, अपनी मोहब्बत की भीख मांगोगी। अब वक्त मेरा है आनिया हुसैन। ज़रार ने खतरनाक तेवर लिए मुट्ठी को खींच भेजा। मुझे इश्क का रोग लगाकर साहब पूछते हैं क्या हुआ? आनिया को अपनी कैफियत समझ नहीं आ रही थी। आखिर क्यों इसे ज़रार की फ़िक्र हो रही थी? ज़रार कम अज़ कम खाना तो खा लो। रमीज़ शाम को इसके रूम में खड़ा सख्ती से ताकीद कर रहा था। प्लीज़ रमीज़, मुझे भूख नहीं है। ज़रार झुंझला गया। देखो ज़रार, तुम बिल्कुल भी अपनी परवाह नहीं कर रहे। प्लीज़ खाना खाओ। रमीज़ ने इसरार किया। मूड होगा तो खा लूँगा। बेनियाजी दिखाता ज़रार आंखों पर बाजू रख चुका। रमीज़ कुछ पल इसकी बेनियाजी देखता रहा, फिर जाते हुए ताकीद की, ज़रार प्लीज़ खाना खा लेना। रमीज़ ने जाते हुए इसे बावर करवाया। साहब ने खाना नहीं खाया। ऊपर से रमीज़ साहब ने भी काफ़ी तलकीन की। मुलाजमा ट्रे शेल्फ पर रखती आनिया को बताने लगी कि क्यों नहीं खा रहा। आनिया झिझक कर बोली, पता नहीं। मुलाजमा परेशानी से गोया हुई। ट्रे लेकर आनिया किचन से बाहर आई। रुख ज़रार के कमरे की तरफ था। दस्तक देने के बावजूद भी डोर न खुला गया। अंदर टीवी की आवाज़ तेज़ हुई थी। ज़रूर जानबूझकर ऐसा ज़रार जानबूझकर क्यों ऐसा कर रहा है? आनिया को सोचते हुए दुख हुआ। ज़रार प्लीज़ डोर खोलो। आनिया ने धीरे से दस्तक दे करते हुए कहा। दोबारा आवाज़ देने पर ज़रार ने डोर खोला। आनिया इसके हटते ही अंदर आई। यहाँ आप किस लिए आई हो? मौका भी दिया था, गई क्यों नहीं? ज़रार तलखी से बोला। आनिया से नजरें न मिला सकी। से आंखों में गुस्सा था, मोहब्बत थी, खफगी थी। मैं, मैं मर रही हूँ, तुम्हें क्या एक तरफ भाई है और एक तरफ तुम? किसी एक को चुनूंगी तो किसी एक को खो दूंगी। आंखों में सवाल थे जो ज़रार से छुपे न थे। आनिया ट्रे रखती इसकी तरफ मुड़ी। अपना गुस्सा खाने पर मत निकालो प्लीज़। आनिया ने कहते हुए इसरार किया। तुम जाओ। ज़रार ने रुख फेर लिया। आनिया इसकी बेनियाजी पर तड़प कर रह गई। आनिया धीरे धीरे कदम रखती ज़रार के पास आई। कंधे पर हाथ रखा जिसे ज़रार ने हटाना चाहा। प्लीज़ ज़रार। आनिया के लहजे पर ज़रार चंद पल साकत खड़ा रहा। क्या मैं तुम्हारे लिए इतनी अहम हूँ? मेरा होना तुम्हारे लिए ज़रूर तुम्हारे ज़रूरी है क्या तुम? जो सवाल आनिया खुद से करने से डर रही थी, इस शख्स के सामने वो सवाल करते हुए दिल ने हज़ार बार सोचा। क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते हो? आनिया बमुश्किल पूछ सकी। ज़रार की खामोशी पर इसे अपना दिल डूबता महसूस हुआ। बेहद बेइंतहा अपनी जान से ज़्यादा अगर किसी जान को चाहा है, जिसे अपनी Rag e Jaan माना है, जिसके ना होने पर अपना वजूद महसूस ना हो, जिसके होने पर कायनात भी खूबसूरत लगे। हाँ, मुझे तुमसे मोहब्बत है आनिया, हर चीज़ से बढ़कर। ज़रार ने इसका हाथ मजबूती से थामा। इसकी आंखों की सच्चाई आनिया चाह कर भी जुटला न सकी। क्या सच में ज़रार इसे इतना चाहता था? दिल में सवाल थे जिसका जवाब आनिया ढूंढ नहीं पा रही थी। तुम्हें रूम में जाना चाहिए। ज़रार इसका हाथ छोड़ता दूर हटा। आनिया नमी पूछती कुछ कहे बिना पलट गई। तेरी आंखों में प्यार का दिया जलाकर मैं तुम्हें आजमाऊंगा, तेरी चाह से बढ़कर।
एक तरफ वो था जो इसे मोहब्बत में आजमाने का सोच रहा था। Rag e Jaan hai Tu, मेरा इश्क मेरा मान है तू, कभी जो इकरार के लम्हे मिले, तेरी ज़िस्त में हम बिखरे मिले, तुम्हें सनम बना कर चाहा है, तेरी चाहत में खुद को लुटाया है, ये रोगे दिल पर लगा कर हमने खुद को ही मिटाया है। वो जो इकरार के लम्हे थे मेरी ज़ात का नासूर ठहरे हैं, तेरे होने तक तेरा होने, तेरे होने तक तेरा होने तक, मैं मर मिटा हूँ तुझे चाहने तक, अब Rag e Jaan से आगे है ये फना का खेल है, मेरी ज़ात के मिट जाने तक। बकलम Salma Qayyum. एक तरफ वो थी जो इसकी मोहब्बत में फना हो रही थी।